Hello friends, welcome back to my channel. तो आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ समोसा की रेसिपी। आज हम बनाएंगे मिनी समोसा। इसे आप दो रुपये वाला समोसा भी कह सकते हैं और इसे आप दो तरीके से सर्व भी कर सकते हैं। इसे आप सिंपली चटनी के साथ खा सकते हैं और आप चाहें तो इसे चाट बनाकर भी खा सकते हैं। तो आप इसे ट्राई ज़रूर करना, टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा और बिल्कुल परफेक्ट, जैसे मार्केट में समोसे बनते हैं ना, एज it is वही बनेगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपको लेना है चार कप या चार कटोरी मैदा। अब इसको खस्ता करने के लिए, मोयन के लिए आपको चाहिए पाँच चम्मच घी। आप चाहें तो घी और रिफाइंड को ना हाफ हाफ क्वांटिटी में भी कर सकते हैं। इससे समोसे में खस्तापन अच्छा आता है। बट ये मत करना कि घी आप ज़्यादा लें, थोड़ा सा ना गुनगुना पानी डाल देना, उसके बाद में इसको मिक्स करना और फिर आप इससे नॉर्मल आटे से, जैसे आप पूड़ी का dough लगाते हो ना, उससे आपको थोड़ा सा इसका dough हार्ड रखना होता है। और बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका dough तैयार कर लेंगे। dough में आपको ध्यान रखना है क्रैक्स नहीं होने चाहिए और इसे आप अच्छे से नीट कर लेना। और इतने dough में आपके बीस से पच्चीस समोसे, जो मिनी समोसे हैं, वो इजीली बनकर तैयार हो जाएंगे। तो फिर आप अपने हिसाब से क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। तो dough यहाँ पर लगकर तैयार हो गया है और अब बस आपको इसे दस मिनट के लिए ढक कर रखना है ताकि अच्छे से सेट हो जाएगा। आलू का मसाला बना लेते हैं। दो चम्मच हमने oil लिया है और यहाँ पर हमने ना से आठ उबले हुए आलू लिए हैं, जिसे हमने हल्का सा मैश कर लिया है। उसे में आलू तो अच्छी क्वांटिटी में चाहिए होता है। तो यहाँ पर oil हल्का सा गर्म हो गया है, इसमें हमने harimirch डाल दी है। दो से तीन harimirch ले लेना और उसे आप थोड़ा सा रफली कट कर लेना। फ्लेम को लो रखना है और kaju ले लेना, उसे भी आप छोटा छोटा कट कर लेना। kaju के बाइट्स ना अच्छे लगते हैं। सबसे पहले आप इसे हल्का सा गुलाबी होने तक भून लेना। तो यहाँ पर ये बनकर तैयार है। अब इसमें हम ये आलू डाल देते हैं। प्रोसेस सारा यही रखिएगा, जो मसाले मैं यूज़ करूँगी वही रखिएगा, बस क्वांटिटी ना आप अपने हिसाब से जितना आप बना रहे हैं ना उस हिसाब से रखिएगा। तो हल्का सा इसको मिक्स कर लेना बस, और अभी फ्लेम को ना आप लो रखना। फिर हम इसमें ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मसालों में आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसी के साथ में आधा चम्मच chaat masala, आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हो तो वो भी चलेगा, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच garam masala. नमक इसमें जाएगा स्वाद अनुसार। chaat masala में नमक होता है ना, तो नमक आप उसी हिसाब से लें। और यहाँ पर अब इसमें हम डालेंगे लास्ट में फ्रेश बारीक कटा हुआ hara dhaniya।
मैं ना यहाँ पर इसमें थोड़ी सी kishmish ऐड करूँगी। ये kishmish लंबी वाली है ना तो आप इसे इस तरीके से तोड़ के या फिर सिंपली काम करना, इस तरीके से इसे कट करके डाल देना, क्योंकि बड़ी है और ये फूलती भी है तो कहीं समोसा फटे ना। देखिए, kishmish ना अच्छी लगती है, बाकी यदि आपको पसंद ना हो ना तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। बाहर जब किसी भी अच्छी जगह से समोसा लेंगे ना तो उसमें एक kaju होता है, एक kishmish होती है, एक पनीर का बाइट रहता है, तो ये चीज़ें होती हैं। अभी मेरे पास में पनीर तो अवेलेबल नहीं है तो मैंने यहाँ पर kaju और kishmish इसमें ऐड कर दिया है। आपको पसंद है तो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। बाकी आप ऐड करोगे ना तो आपको खुद ही पता चलेगा कि टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो आलू को हमने अच्छे से इस तरीके से मैश करना है, बड़े-बड़े टुकड़े नहीं होने चाहिए, टेस्ट में भी अच्छा नहीं लगेगा। और ध्यान रखना, आपको ना आलू को कद्दूकस बिल्कुल नहीं करना है। आलू के छोटे-छोटे टुकड़े ना इस तरीके से दिखने भी चाहिए। बस आप इसे आठ से दस मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेना। तो यहाँ पर ये हमारे समोसे वाले आलू बनकर तैयार है। प्लेट में निकाल लेते हैं, ठंडा होने देते हैं। चाट वाले छोले बनाएंगे तो उसके लिए चाहिए दो चम्मच oil. और यहाँ पर मैंने छोले को पहले से बॉईल करके रखा था। ये जो छोले कुलचे वाले छोले होते हैं ना, वही हैं। तो इसमें लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, आमचूर पाउडर, garam masala, काला नमक और साथ में ज़ीरा पाउडर। ये जो काला नमक है ना, ये हमने ऐड किया है थोड़ा सा। सफ़ेद नमक तो बॉईल करते वक्त डालते हैं। इसे ओवरनाइट के लिए सोक करके रखना। उसके बाद में नमक और थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल के, दो पिंच डाल के आप दो से तीन सीटी लगा लेना, उसमें ये हो जाएंगे। और बस पाँच मिनट उबालने के बाद में इसमें डाल देना थोड़ा सा ये नींबू का रस। अभी आपको ये जैसे दिख रहा है ना, ठंडा होने के बाद ठीक हो जाएंगे। तो अभी गैस को बंद कर देते हैं। अभी dough को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये अच्छे से सेट हो गया है। बस आप इसे अच्छे से नीड कर लेना। ध्यान रखना, ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए। जैसे पूड़ी का लगाते हो ना, उससे थोड़ा सा हार्ड बस। और बिल्कुल इसमें कोई क्रैक नहीं है, अच्छे से नीड हुआ है। आपको क्या करना है, ये इस तरीके से इसमें से आपको थोड़ा सा ये ज़्यादा अमाउंट लेना है और बस इसका इस तरीके से एक आप पेड़ा बनाकर तैयार कर लेना। एक छोटी बॉल के साइज़ के जितना आपको इसका पेड़ा बनाना है। प्लेटफॉर्म हमने क्लीन कर लिया है और बस आपको इसे बेल कर तैयार करना है। बेलते वक्त दिक्कत हो ना तो फिर आप यहाँ पर oil या सूखा maida यूज़ कर सकते हैं। आप बेलने के लिए आटा चाहे कितना ही बड़ा या छोटा पेड़ा बनाएं, ध्यान रखना है आपको उसे कितना पतला बेलना है। जिससे आप पूड़ी बेलते हो कितना पतला आप उसको रखते हो, उससे भी पतला आपको इसे बेलना है।
ये इस तरीके से आपके फिंगर्स इसमें से इसे दिखनी चाहिए और इतना पतला आपको इसे रखना है। बनाओगे ना तो खस्ता नहीं बनेंगे। तो यहाँ पर ना आप एक कटोरी या कुछ भी ऐसा बर्तन ले लेना किनारे वाला, जिससे क्या होगा ना सबकी जो शेप है ना वो इक्वली आएगी और काम भी आसान हो जाएगा। तो बस इसी तरीके से आप किसी भी कटोरी, किसी भी बर्तन की हेल्प से इस तरीके से सभी गोल गोल बना लेना। और एक बार में जितने बन जाएं, जितना पतला और जितना बड़ा आपने इसको बनाया है उसी पर डिपेंड करता है। इसके जो एजेस हैं इससे आप निकाल लेना, ईजिली रिमूव हो जाते हैं। और बस यहाँ पे ये हो गया है। और ये हमारी देखिए बिल्कुल एक जैसे साइज़ की सभी पूड़ियाँ बनकर तैयार हुई हैं। अब क्या करना है, इसे ना आप सिंपली इस तरीके से आराम से उठाना ताकि ये खिंचे ना, और फिर आपको इसे इस तरीके से बीच में से ना कट करना है, क्योंकि अब हमें इसके छोटे-छोटे समोसे बनाने हैं। तो बस इस तरीके से कट कर लेना और आपको हाथ पे इस तरीके से इसे लेना है और एक बर्तन में रखना पानी, और इसके जो किनारे हैं ना उस पर पानी इस तरीके से एक एक का लेयर लगा देना। बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगाना है, एक लेयर होनी चाहिए। और इसे बंद कर देना और इसे इस तरीके से करके अच्छे से बंद कर देना ताकि फ्राई करते वक्त ये खुले ना। यदि dough ज़्यादा हार्ड होगा ना, जितना आपको ज़रूरत नहीं है, तो फिर आप इसे कितना ही अच्छे से बंद करोगे ना, खुलने के चांसेस इसके होते हैं। तो आप इसे अच्छे से इस तरीके से सभी साइड से बंद कर देना। और बस इसमें आपको ये जो आलू का मसाला हमने बनाया उसकी फिलिंग आपको करनी है। समोसे में आलू अच्छे लगते हैं, बट आप ना इसकी ओवर फिलिंग मत करना, इसकी शेप ख़राब हो जाएगी। अब क्या करना है, पानी का हाथ इस तरीके से इसके किनारों पर आपको लगाना है और ऐसे इसे थोड़ा सा फोल्ड करके बस आपको इसे अच्छे से बंद कर देना है। अभी आपको लगेगा आप एक दो बनाओगे ना, आपको इतना अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी ना कि एक तरफ समोसे सिक रहे होंगे और आप इस तरीके से इसको फिलिंग करते जाओगे। एक दो बनाओगे बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो जाती है और समोसे बनाना बहुत आसान है। बस इसी तरीके से हम और भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं ना कुछ बना के रख लेती हूँ, फिर उसके बाद में वो सिकते रहेंगे और हम बनाते रहेंगे। ध्यान रखना किनारों को अच्छे से बंद कर देना और ये जो आलू का मसाला है इस तरीके से रखना और इतना आपको इसमें गैप भी रखना है क्योंकि आपको इसे बंद करना होता है। और ये पानी का हाथ इस तरीके से लगाकर और बस इससे इस तरीके से हल्का सा फोल्ड करके और ये बंद कर देना है। किनारों को अच्छे से आपको प्रेस कर देना है। तो ये भी बनकर तैयार हो गया है। थोड़े से समोसे यहाँ पर हमने बनाकर रख लिए हैं। अब इसको फ्राई कर लेते हैं, बाकी साथ के साथ बनाते रहेंगे। oil का टेम्परेचर देखिए, जैसे आप मठरी बनाते हो ना, जैसे आपने ये समोसा इसमें डाला, बहुत ही हल्के हल्के से बबल्स आएंगे। एकदम ठंडा oil नहीं होना चाहिए और एकदम गर्म नहीं होना चाहिए। ऐसे होना चाहिए, या तो मठरी के हिसाब से आप याद कर लें कि जब मठरी फ्राई करते हैं तो oil कैसा होना चाहिए, फिर आप इसे देख के पहचान कर लें।
हल्के हल्के से झाग बनने चाहिए बस। और जब ये सिक कर एक साइड से थोड़ा सा सेट हो जाए ना, उसके बाद में आप इसको पलटना। और बस अब आप इसको सिकने देना, काम करना लो फ्लेम पर। लो फ्लेम पर ये पूरी तरह से सिकेंगे ना तो इसका जो रिज़ल्ट आएगा ना, बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पर हमने इससे अच्छा सा गोल्डन कलर, जो समोसे का कलर होता है, वो आने तक लो फ्लेम पर फ्राई किया है। तो यहाँ पर हमारे समोसे बनकर तैयार हो गए हैं। इसी तरीके से हम बाकी सभी समोसे बनाकर तैयार करेंगे। आप नेक्स्ट बैच जब डालोगे ना, आपको लगता है oil गर्म है तो आप फ्लेम को बंद कर देना, वापस से ऑन कर लेना और ध्यान रखना oil ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। जैसे मटरी बनाते हो वैसे ही आपको इसे रखना है। यदि समोसे खस्ते बनाने हैं तो, वरना सारी चीज़ें आपने अच्छे से कर ली, मसाला अच्छे से बना लिया, dough अच्छे से बना लिया, शेप अच्छे से दे दी, बट यदि आपने उसको तेज़ गरम या मीडियम गरम पे भी सेक दिया ना तो समोसे सॉफ्ट बनते हैं। यहाँ पर हम सभी समोसे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये समोसे हो गए हैं हमारे तैयार। और मैं आपको दिखा देती हूँ जो मटर हमने बनाई थी ये इस तरीके से हो जाती है, यही हमें चाहिए। तो आप चाहें तो समोसे को चटनी के साथ खा सकते हैं और चाहें तो आप इसकी चाट बनाकर खा सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसकी चाट बनाकर आपको दिखा देते हैं। तो बस समोसे को इस तरीके से तोड़ के आप इसमें डाल देना और फिर इसके ऊपर जो हमने मटर बना के रखी है वो डालेंगे। बाकी जो भी जैसे दही है, हरी चटनी है, लाल चटनी है। समोसे के लिए ना एक बात ध्यान रखना, सेकने के बाद ना आप इसे किसी कैसोल में मत रखना, आप इसे किसी बर्तन से ढक के मत रखना, वरना ये सॉफ्ट हो जाएंगे। इवन आप समोसे आपने आज बनाए बच गए, आप इसे फ्रिज में रख देना, ये तो भी खस्ता रहेंगे, नेक्स्ट डे गर्म करके खा लेना। बट आप इसे गर्म होते ही या ठंडा हो जाए उसके बाद भी ढक कर मत रखना। बस यहाँ पर बाद में हमने सफ़ेद नमक, काला नमक, chaat masala, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ये harimirch और hara dhaniya. तो यहाँ पर चाट हो गई है बनकर तैयार। तो ये मिनी samosa chaat है, आप इसे हरी चटनी के साथ में खा सकते हैं। तो आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो ना तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो यदि आपको मेरी आज की ये समोसे की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। इसी तरीके की आसान रेसिपी को देखने के लिए यदि आप चैनल पर नए हैं, आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए और कमेंट करके बताना आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you.